दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं आपके BSc 3rd Year 5th Semester Botany के यूनिट 7 न्यूक्लिक एसिड से जुड़ा हुआ सबसे लास्ट टॉपिक Mi RNA। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Mi RNA होते क्या हैं, इनका सिंथेसिस कैसे होता है और इनके फंक्शन क्या हैं। तो यदि हम बात करें Mi RNA की, तो इन्हें हम कहते हैं माइक्रो आरएनए। तो जो माइक्रो आरएनए होते हैं वो बहुत छोटे-छोटे आरएनए होते हैं जो कि जीन एक्सप्रेशन को कंट्रोल करते हैं। तो Mi RNA क्या है? These are small non coding RNA. तो यहाँ पर बायोलॉजी के सेंस में कोडिंग क्या होता है? तो बायोलॉजी के सेंस में अगर हम देखें, कोडिंग का मतलब है कि जो कि प्रोटीन बना सके। तो यहाँ पर अगर हम बात करें Mi RNA की, तो ये खुद से प्रोटीन का फॉर्मेशन नहीं कर सकते क्योंकि ये नॉन कोडिंग स्मॉल न्यूक्लियोटाइड है। अब बात आती है कि माइक्रो आरएनए पाए कहाँ जाते हैं, तो ये आपको पूरे प्लांट किंगडम में, एनिमल्स में और यहाँ तक कि कुछ वायरसों, इवन आपको ये वायरसेस में भी देखने को मिलते हैं। अगर इनके सीक्वेंस को आप देखेंगे तो ये हाईली कंजर्व होते हैं, यानी कि मोस्ट ऑफ the organism में आपको देखें, देखेंगे इसको तो आपको कहीं-कहीं ये मैच करता हुआ दिखाई देगा। जब भी आप इन्हें ब्लास्ट के थ्रू सर्च करोगे तो आप देखोगे कि मोस्ट ऑफ the organism में आप ये को ये एक जैसे ही दिखाई देंगे, यानी कि ये हाईली कंजर्व होते हैं। और आपको बता दें कि ये जो Mi RNA है, यानी कि जो माइक्रो आरएनए है, ये लगभग 20 टू 25 न्यूक्लियोटाइड जितने लंबे होते हैं। तो माइक्रो आरएनए करते क्या हैं? माइक्रो आरएनए रेगुलेट करते हैं जीन एक्सप्रेशन को, यानी कि प्रोटीन सिंथेसिस को। जीन एक्सप्रेशन का मतलब क्या हुआ? Protein synthesis. मेनली ये क्या करते हैं कि जो प्रोटीन सिंथेसिस है उसको डिक्रीज़ करते हैं। माइक्रो आरएनए करते क्या है कि ये पर्टिकुलर टारगेट आरएनए से बाइंड कर जाते हैं। इनकी जो बॉन्डिंग है इतनी स्ट्रांग होती है कि जो पर्टिकुलर आरएनए है वो आगे चलकर प्रोटीन का सिंथेसिस नहीं कर पाता, यानी कि उस आरएनए से राइबोसोम अटैच नहीं हो पाएंगे। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि माइक्रो आरएनए जिस पर्टिकुलर आरएनए से बाइंड किया हुआ है वह डिग्रेड हो जाए, यानी कि उसका जो फंक्शन है वो इनहिबिट हो जाए, तो उस पर्टिकुलर आरएनए की डिग्रेडेशन हो जाती है या फिर उसका जो ट्रांसलेशन है वो इनहिबिट हो जाती है। तो इस प्रकार से माइक्रो आरएनए इन दो तरीकों से जीन एक्सप्रेशन को कंट्रोल करता है। तो इसका जो रेगुलेशन होता है इसे हम कहते हैं पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन रेगुलेशन। तो पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन का मतलब क्या हुआ? After transcription. तो ट्रांसक्रिप्शन में होता क्या है कि आरएनए होता है, उस आरएनए को ट्रांसक्रिप्ट करके बनता है प्रोटीन। तो जो ट्रांसक्रिप्शन जिस आरएनए का होता है, ठीक है, वो किसी न किसी जीन के थ्रू बनता है। तो जो पर्टिकुलर आरएनए है जो जिस जीन से बनता है उस पर्टिकुलर आरएनए पर जाकर ये माइक्रो आरएनए जुड़ते हैं और उसके जीन एक्सप्रेशन को डिग्रेड कर देते हैं। अब बात आती है कि ये जो माइक्रो आरएनए है उस पर्टिकुलर आरएनए से बाइंड कहाँ करते हैं, तो ये बाइंड करते हैं थ्री प्राइम यूटीआर रीजन पर, यानी कि जो पर्टिकुलर आरएनए है जिसका थ्री प्राइम अनट्रांसलेटेड रीजन है वहीं पर माइक्रो आरएनए जुड़ते हैं। अगर हम बात करें माइक्रो आरएनए के हिस्ट्री की, यानी कि इसकी डिस्कवरी कैसे हुई थी, तो एक साइंटिस्ट थे विक्टर एम्ब्रोस, तो इन्होंने सबसे पहला Mi R N A discover किया जिसे हम जानते हैं लिन फोर के नाम से। तो यहाँ पर आप एक बात याद रखिएगा कि जब भी आप Mi R N A या फिर एस I R N A को लिखते हो तो वो इटैलिसाइज्ड फॉर्म में लिखा जाता है, बट अगर आप हाथ से लिखते हो तो आपको सेपरेटली इसको अंडरलाइन करना होगा, जैसा कि आपने बायनोमियल नॉमेनक्लेचर में पढ़ा हुआ है। और ये डिस्कवर किया गया था 1993 में सीनोरहेबिटाइटिस एलिगेंस में, जो कि एक निमेटोड्स है। इसके अंदर सबसे पहले लिन फोर नामक Mi R N A discover किया गया था। तो ये लिन फोर नाम से क्यों जाना जाता है, तो आपको बता दें कि जो सीनोहेबिटाइटिस एलिगेंस जो कि निमेटोड्स है, इसके अंदर एक लिन फोर्टीन नामक जीन पाई जाती है। तो ये क्या करता है, जिन फोर्टीन नामक जीन के जीन एक्सप्रेशन को ब्लॉक करता है और इसी कारण लिन फोर्टीन के नाम से इस Mi R N A का नाम पड़ा लिन फोर। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि माइक्रो आरएनए का फॉर्मेशन कैसे होता है। The formation of micro RNA consist of three important step. तो माइक्रो आरएनए के फॉर्मेशन में तीन इंपॉर्टेंट स्टेप होते हैं। तो सबसे पहले फॉर्मेशन होता है प्री Mi R N A, यानी कि प्राइमरी माइक्रो आरएनए का। उसके बाद दूसरा जो फॉर्मेशन होता है वो होता है प्रिकॉर्सर Mi R N A, यानी कि P R E M I R N A. और लास्ट में फॉर्मेशन होता है मैच्योर Mi R N A का। तो जो मैच्योर Mi R N A होते हैं वो डायरेक्ट नहीं बनते, सबसे पहले P R I M R N A बनते हैं और उसके बाद P R E M I R N A बनते हैं। नीचे आप फिगर में देख सकते हैं कि कैसे सेलुलर जीन से पहले बनता है P R I M I R N A, तो उसके बाद P R E M I R N A और लास्ट में मैच्योर आर एन ए। तो इन पूरे प्रोसेस को हम डिटेल से आगे वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो पूरा भाग है वो है P R I M I R N A, ठीक है। इसके बाद ये जो भाग आप देख रहे हैं जो कि ड्रोसा क्लीवेज रीजन है और डाइसर क्लीवेज साइट है, इस वाले भाग को हम बोलते हैं प्री MiRNA, जबकि ये जो इतना भाग है ये है मैच्योर MiRNA। आपको यहाँ पर बता दें कि जो MiRNA है उसके फॉर्मेशन में कितने तरह के प्रोटीन भाग लेते हैं। तो अगर हम एनिमल की बात करें तो एनिमल में जब न्यूक्लियस में MiRNA बनना स्टार्ट होता है, ठीक है, तो वहाँ पर एक एंजाइम भाग लेता है जिसका नाम है ड्रोसा, जो कि P R I M R N A को बदल देता है P R E M I R N A में। अब इसके बाद P R E M I R N A जो है अब वो न्यूक्लियस से आता है साइटोप्लाज्म में। अब ये डाइसर एंजाइम क्या करता है कि जो P R E M I R N A है इसको कट कर देता है 20 से 25 न्यूक्लियोटाइड स्ट्रक्चर में, जिसे हम बोलते हैं MiRNA या फिर कह सकते हैं मैच्योर MiRNA। तो यहाँ पर आप फिगर में देख सकते हैं कि जो एनिमल के न्यूक्लियस में बनने वाला P R I M I R N A है उसको ड्रोसा द्वारा कन्वर्ट किया जाता है P R E M I R N A में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पूरा P R I M I R N A है, ड्रोसा इसको कट कर दिया, अब ये बदल गया P R E M I R N A में। अब इसके बाद P R E M I R N A आता है न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म में, जहाँ पर इसे डाइसर एंजाइम द्वारा इसमें जो present hair loop like structure है इसको कट कर दिया जाता है और इससे बन जाता है MiRNA या फिर कह सकते हैं मैच्योर MiRNA। तो यहाँ पर आपको डिटेल फिगर मिल जाएगा, आप पूरे प्रोसीजर को एक साथ यहाँ पर देख सकते हैं कि जीन से कैसे फॉर्मेशन होता है P R I M I R N A का और ड्रोसा द्वारा उसे P R E M I R N A में बदला जा रहा है। अब ये P R E M I R N A आता है साइटोप्लाज्म में, जहाँ पर डाइसर द्वारा इसे कट करके मैच्योर MiRNA में बदल दिया जाता है। तो यदि आप MiRNA के फॉर्मेशन के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं और इससे जुड़े हुए बहुत सारे टॉपिक हैं जो कि इम्पॉर्टेंट है और उससे MCQ बनते हैं, तो इस टॉपिक से अलग से मैं एक वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि एक ही वीडियो में हर टॉपिक को इंक्लूड करना पॉसिबल नहीं है। तो यदि आप MiRNA के फॉर्मेशन के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं, उससे जुड़े हुए इम्पॉर्टेंट टॉपिक को भी डिटेल से जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करिएगा, मैं इस टॉपिक पर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।